दोस्तों नमस्कार, आप सभी का Ranjeet The Palmist channel में स्वागत है। दोस्तों आज मैं सनलाइन यानी सूर्य की रेखा और सन माउंट को किस प्रकार से हम देख सकते हैं उसके बारे में हम आपको बताएंगे। सन माउंट कैसे प्रभावित करती है, सन माउंट कहाँ पर होती है, सनलाइन किसे कहते हैं, ये सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। और दोस्तों यदि आप बेसिक पामिस्ट्री सीखना चाहते हैं तो बेसिक पामिस्ट्री सीखने के लिए लाइंस क्या होते हैं, माउंट्स क्या होते हैं, फिंगर्स क्या बताते हैं, ये सभी चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी होती है। तो दोस्तों दोस्तों इसी चैनल पर जा कर के आप बेसिक पामिस्ट्री नाम से एक फोल्डर बना हुआ है, उस फोल्डर में जा कर के आप मेरी वीडियोस को देखें, उसमें आपको पामिस्ट्री से रिलेटेड लाइंस क्या कहती हैं, माउंट्स क्या कहते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में, फिंगर्स क्या कहते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में आपको बताई गई है। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं इस हाथ के सन माउंट और सन लाइन को लेकर के, और दूसरे हाथ से भी मैं इसमें कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि सन माउंट और सन लाइन जो होती है कैसे इफेक्ट करती है। सिर्फ लाइंस होने से नहीं होता है, लाइन के साथ साथ जो लाइन जिस माउंट की तरफ जा रही है उस माउंट को भी देखना होता है, उस पर्वत को भी देखना होता है कि वो पर्वत कितना सुदृढ़ है उस लाइन को बेस देने में, उस लाइन को मजबूत बनाने में, उस लाइन को फ्रूटफुल बनाने में। तो दोस्तों देखते हैं हम इस वीडियो में, समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये सन माउंट है हमारा, ये सन माउंट का क्षेत्र है हमारा, और यहाँ से एक सन लाइन जा रही है, लाइफ लाइन से निकल करके एक सन लाइन जा रही है। लेकिन एक आप इसमें देखिए कि सन माउंट, सन माउंट की कैपेसिटी क्या है, यहाँ पर देखिए तो सन माउंट की कैपेसिटी आप देख पा रहे होंगे कि सन माउंट पूरी तरीके से ये दबा हुआ है और साइड से ये उभार लिए हुए, इधर से और इधर से ये उभार लिए हुए। तो इससे ये पता चलता है कि लाइन तो है, ये अपनी कैपेसिटी देगी, अपनी जो भूमिका होगी अपने हिसाब से जो इसमें स्ट्रेंथ होगा उसके हिसाब से देगी, लेकिन माउंट जो है, माउंट में उतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि इस लाइन को ये माउंट पावर दे सके। तो ये माउंट पावर नहीं दे पा रही है, लेकिन लाइन अपने हिसाब से जो जितनी क्षमता होगी उतनी इनको देगी। लेकिन हाँ, यदि माउंट इस तरीके का होता जो मैं आपको एक दिखाने जा रहा हूँ, इस हाथ में देखिए दोस्तों, माउंट, सन माउंट, इस हाथ का देखिए तो आप क्लियरली स्पष्ट देख रहे होंगे कि ये उस माउंट के रिस्पेक्ट में जो मैंने प्रीवियस हाथ में दिखाया था उससे ये उभार लिए हुए अच्छी स्थिति में। लेकिन यहाँ पर क्या कंडीशन है कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एक लाइन है, सन माउंट है, मजबूत स्थिति में, लेकिन उसको एक लाइन ये काट रही है। तो दोनों ही स्थितियों में क्या हो रहा है कि लाइंस अपना रिजल्ट देने के लिए तैयार तो है, लेकिन माउंट क्या कर रहे हैं, ये पहले वाले में जो पिछले वाला हाथ मैंने दिखाया है उसमें माउंट रेडी नहीं है, माउंट में कैपेसिटी नहीं है लाइंस को और भी प्रमोट करने के लिए, लाइन को और भी एनर्जाइज करने के लिए। और उसी तरीके से आप यहाँ देखिए कि माउंट तो ठीक है, लेकिन माउंट के हिसाब से लाइन को देखा जाए तो लाइन में उतनी कैपेसिटी नहीं है कि ये लाइन उतनी ज़्यादा फ्रूटफुल हो सके। तो माउंट जो है अपनी कैपेसिटी के हिसाब से रिजल्ट देगा और लाइन्स अपनी कैपेसिटी के हिसाब से देगा। लेकिन माउंट तो यहाँ पर ठीक है, लेकिन लाइन एक क्रॉस बन गया है, क्रॉस आकर के बन गया है, तो सीधी सी बात है जितना रिजल्ट सन माउंट को देना चाहिए, प्रसिद्धि हो गई, इसे देखते हैं। गवर्नमेंट से रिलेशन क्या होना चाहिए उससे हम देखते हैं। अगर इनका गवर्नमेंट से रिलेशन भी होगा तो हमेशा क्या होगा, इंटरमिटेंटली बनेगा, मतलब टूटेगा फिर बनेगा, टूटेगा फिर बनेगा, इस तरीके से ये चलता रहेगा। और मूड स्विंग्स तो देता ही इस तरीके का माउंट जो रहता है। और हाँ, आगे बढ़ने में भी बाधा होती है, आगे ये बढ़ेंगे जब भी ये आगे का कोई स्टेप लेंगे कोई ना कोई इनको बाधा आएगी। और तीसरी बात होती है कि सन माउंट इतनी अच्छी स्थिति में रहने की वजह से क्या होता है कि इनको आसपास के लोग, अगल-बगल वाले लोग जानते हैं इनको, इनको प्रसिद्धि अच्छी खासी मिलती है, इनको क्रेडिट मिलता है अपने किए हुए फल का। लेकिन ये अगर ये सिर्फ लाइन रहती, ये क्रॉस नहीं रहता, ये क्रॉस को मैं एक दूसरी लाइन से मैं ड्रॉ करता हूँ, ये लाइन नहीं रहती, जो ब्लैक कलर की लाइन है वो नहीं रहती, तो फिर क्या होता कि इनको सक्सेस भी मिलता, प्रसिद्धि भी मिलती और चारों तरफ से इनको नेम फेम एंड मनी भी मिलता। और ख़ास करके 44 या फिर कहें कि 40 के एज के बाद जा करके इनको अच्छी खासी प्रसिद्धि मिलनी शुरू हो जाती, अच्छी खासी वो सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करने का भी जरिया बन जाता है इनको। यानी एक जो भाग्य की रेखा होती है उसके साथ साथ ये प्रसिद्धि के साथ साथ इनको धन की भी पूर्ति होती चली जाती, प्रसिद्धि भी होती चली जाती। तो दोस्तों इसी तरीके से हम ऑब्जर्व करते हैं लाइन और माउंट दोनों को देख करके हम कैपेसिटी डिसाइड करते हैं कि लाइन में क्या कैपेसिटी है और जिस माउंट की तरफ वो लाइन जा रही है उस माउंट में कितनी कैपेसिटी है उस रिजल्ट को देने के लिए। तो दोनों का ओरिएंटेशन देखना पड़ता है। तो दोस्तों पिछले वाले हाथ में मैं चलता हूँ लेकर के आपको ये इस हाथ के बारे में हम बात कर रहे थे। यहाँ पर देखिए क्या स्थिति है। इस स्थिति में आप देख पा सकते हैं कि यहाँ से एक लाइफ लाइन से एक लाइन निकली, इस तरीके से आड़े तिरछे होते हुए यहाँ पर इस तरीके से पहुंची सन माउंट पर। तो यहाँ पर सीधी सी बात पता चल रही है कि यह इंसान जो है, चूंकि लाइफ लाइन से ये निकली हुई रेखा है, तो लाइफ लाइन से निकल करके सन माउंट की ओर जा रही है, तो अपने मेहनत के बल पर ये इंसान प्रसिद्धि हासिल करेगा, ये इंसान अपना सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करेगा, यह इंसान अपने जीवन में आगे बढ़ेगा। और माइंड लाइन जब इतनी शार्प हो, जब माइंड लाइन इतनी शार्प हो, जो आप देख पा रहे होंगे माइंड लाइन यहाँ पे इतनी शार्प है, जब इस तरह की माइंड लाइन हो तो आप समझ सकते हैं कि एकदम स्वच्छ इंसान सोचने वाला, एकदम स्वस्थ, बस प्रॉब्लम सॉल्वर इंसान कह सकते हैं इसको कि he is the problem solver, he wants the solution, he does not want to discuss the problem, he wants to discuss the solution. ये सॉल्यूशन प्रॉब्लम सॉल्वर होते हैं, इनमें कैपेसिटी बहुत अधिक होती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। लेकिन ये अगर सन माउंट का साथ मिल जाता है, जो प्रीवियस वाले हाथ में हमने देखे, यदि उतनी कैपेसिटी ये सन माउंट में होती तो ये आदमी जो है, मतलब कहते हैं ना कि बालू से भी पानी निकालने वाला है, मिट्टी से भी पानी निकालने वाला ये आदमी बन जाता है। इतना मेहनत का इंसान हो जाता है और इतना फ्रूट फ्रूट्स देता है। और दूसरी बात है कि ये माइंड लाइन इनकी जो है जुपिटर माउंट से शुरू हो रही है। जब माइंड लाइन जुपिटर माउंट से शुरू होती है तो आदमी गलत नहीं सोच पाता है और जो भी इनके प्रति गलत करता है या गलत सोचता है उसके प्रति भी ये गलत सोच नहीं पाते हैं। अच्छे उदार प्रवृत्ति के होते हैं, अच्छे प्रवृत्ति के सोचने वाले होते हैं। और माइंड लाइन जा रही है तो धार्मिक प्रवृत्ति भी होती है इनमें, धार्मिकता, धर्म की तरफ झुकाव भी होता है, दार्शनिक की तरफ, दर्शन की तरफ, दर्शन शास्त्र की तरफ, पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में भी इनका क्या, इनका झुकाव होता है। तो ये सभी चीज़ें हम लोग दोस्तों कंपैरिजन करके देख सकते हैं। Sun mount, sun line, mind line, इस तरीके से हम जज कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके का और वीडियो छुपाने के लिए आप मेरे YouTube channel Ranjeet the palmist को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे Facebook page Ranjeet the palmist को भी फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर भी वीडियोज़ डाला जाता है, वहाँ पर भी नई नई चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों फिर से एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे आप लोग के, आप लोग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, thank you.